हाउ टू गेट एडिक्स एप्रूबल फॉर फ्री सो दोस्तो अगर आप भी एडिक्स एप्रूबल फ्री में लेना चाते हो तो ए वीडियो बहुती इंपोर्टेंट आपके लिए होने वाला है इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना इस वीडियो में मैं बताने बना हूँ कैसे अब एडिक्स एप्रूबल ले सकते हो ओ भी बिल्कुल फ्री में और बहुती तगड़ प्रोफाइल है कंपणी का कंपणी का नाम है ग्रिडी गेम जैसे कि आप लोग जानते हो प्रिवियस वीडियो में मैं बताया था एक कमपनी का नाम जो की D.I.D.N.S है जो की फ्री में AdEx Approval देता है AdEx Approval के लिए फास्ट आपके पास Google Ad Manager एकाउंट होना जरूरी है तो Google Ad Manager एकाउंट कैसे बनाओगे उसके उपर मैं अल्रेडी वीडियो बना चुका हूँ इस वीडियो को देखके Google Ad Manager एकाउंट बना लो इसका लिंक मैं डेस्क्रिप्शन पे देदूंगा और आई बटन पे भी देदूंगा इसको देखके आपको पहले Google Ad Manager एकाउंट प्रापली सेट अप करना है तभी AdEx Approval के तरब बढ़ना है AdEx Approval लेने से पहले आपको एक बाद बता देता हूँ अगर आपके पास ट्राफिक कम है तो बिल्कुल AdEx के तरफ मत जाओ अगर ट्राफिक आपके पास बढ़िया है और बहुत सारा ट्राफिक है तभी अब AdEx के तरफ जाओ और अगर आपके पास traffic कम है तो adsense ही use करो अब देखो company जो है greedy game यह जो company है बहुत ही तगड़ा इसका company profile है यह एक Google partnered company है तो यह fraud करने का chances बहुत ही less होता है यह ऐसा company fraud आपके साथ नहीं करेगा और बिल्कुल free में आपको approval adx कम मिलेगा so adx का greedy game से adx approval देने के लिए आपको directly greedy game website में आ जाना है और यहाँ पे scroll down करना है और यहाँ पे company profile आप देख सकते हो कितना तगड़ा इसका profile है और यहाँ पे देख सकते हो monetize with adx so यहाँ पे आपको directly आना है monetize with adx यहाँ पे learn more about adx के उपर click कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हो make the most of your ad inventory with google adx ठीक है इसके उपर इसका video भी है आप check out कर सकते हो यहाँ पे directly मैं apply कर देता हूँ get started पे click करके so यहाँ पे directly आपको get started पे click कर देना है उसके बाद website आपको select कर लेना है अगर आपके पास app है तो app भी select करके यहाँ पे apply कर सकते हो so यहाँ पे next पे click करेंगे for demo purpose के लिए मैं take for you website को take for you website url ही यहाँ पे डाल दिया और इसके बाद next पे click करूँगा next पे click करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो what is your page rpm page rpm आपका website का कितना है so page rpm आपको check करना है google adsense पे जाके page rpm चेक करना है so यहाँ पे मैं $1 दे देता हूँ page rpm ठीक है $1 उसके बाद next पे click करूँगा इसके बाद monthly unique visitor कितना आपके side में आता है वो दे देना है 30 to 50,000 unique visitor आता है तो 30,000 ही दे देते हैं यहाँ पे next पे click कर देना है उसके बाद average monthly कितना revenue बनता है तो $200 दे देते हैं उसके बाद देखो यह मैं demo purpose के लिए बना रहा हूँ so इसके बाद next पे click करेंगे उसके बाद next पे click करने के बाद यहाँ पे बोल दा है what is your majority traffic source organic, social and direct यह तीनो traffic source मेरे case में है so basically मैं organic ही select कर देता हूँ direct भी आता है फिर भी मैं यहाँ पे organic traffic को select करूँगा और next पे click करूँगा इसके बाद बोल रहा है total percentage of traffic from tier 1 country so 5% दे देते हैं tier 1 से so उसके बाद next पे click करेंगे so यहाँ पे basically आप एक idea करके दे दो total percentage of traffic from tier 1 country तो यहाँ पे 5% मैं दे देता हूँ उसके बाद next पे click करूँगा what are you expecting from this partnership क्या आप expect करते हो so सभी को मैं select कर लिया आप देखो last page में आपका Google Analytics का last 30 day का traffic report पूरा वेजना होगा बोल रहा है share 30 days traffic report where your domain and traffic source are visible maximum file size 3MB का होना चाहिए last 30 day में कितना traffic आ रहा है Google Analytics report यहाँ पे आपको upload करना है so मैं upload कर लेता हूँ यहाँ से so देखो upload हो चुका है उसके बाद next पे click करेंगे so देखो यहाँ पे आपका name दे देना है उसके बाद next पे click कर देना है उसके बाद mail ID देना है so mail ID मैं यहाँ पे so यहाँ पे देखो Google Gmail ID देने से भी चलेगा आप यहाँ पे Gmail ID दो, यहाँ पे कोई mandatory नहीं है कि आपको Business Mail ID ही देना है मैं यहाँ पे मेरा Gmail ID दे दिया, उसके बाद Next पे क्लिक करूँगा Next पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपका जो Mobile Number है और WhatsApp Number है, यहाँ पे आपको Put करना है So, यहाँ पे मैं मेरा WhatsApp Number दे दिया, उसके बाद directly Submit पे क्लिक कर देना है Submit पे क्लिक करते ही, यहाँ पे देख सकते हो, Thank You Information आ गया Your form was submitted successfully, Our team will reach out to you shortly So, इसका जो Team Member होगा, वो आपको reach करेगा, WhatsApp के through भी कर सकते है या तो Mail के through भी कर सकते है So, कुछ इस तरीके से आप फ्री में greedy game से Addix का approval ले सकते हो अब देखो, Addix approval के लिए आपके website में traffic होना जरूरी है अगर आपके पास कम traffic है, तो आप AdSense यूज करो अगर आपके पास बहुत सारा traffic है, तभी आप Addix के तरफ बढ़ो इस तरीके से आप greedy game पे apply कर सकते हो और अगर आपको approval मिलता है, तो जरूर comment करके बताना So, I hope कि ये वीडियो अप लोगों को informative लगा है अगर informative लगा है, तो वीडियो को like करिए अपने दोस्तों के शर्ट शेयर करिए and take for me चैनल को subscribe करना मत भूलना So, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं और भी किसी exciting वीडियो के साथ Till then, have a great day, bye bye and take care